नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को aarohi Films यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि गोदी मीडिया कैसे नेपाल के आगे झुका और किस तरह नेपाल से माफ़ी मांगा, उसी के बारे में। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूं कि मैंने एक वीडियो ये बनाया था नेपाल के मधेसी समुदाय के बारे में, और कुछ दोस्तों को ये वीडियो शायद पसंद नहीं आ रहा है तो वो लोग हेटफुल कमेंट कर रहे हैं और शायद वीडियो को डिसलाइक भी कर रहे हैं। तो दोस्तों मैं माफ़ी मांगना चाहता हूं कि जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं थोड़ा ही देख के अपने राय कमेंट में दे रहे हैं या डिसलाइक कर दे रहे हैं, तो उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप वो पहले पूरा वीडियो देखिए और फिर मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या मैंने मधेसी और पहाड़ी के बीच में लड़ाई कराने की कोशिश किया है या दोनों को एक साथ रहने के लिए, एकता में रहने के लिए बोला है। तो प्लीज़ उस वीडियो को जाकर देखिए और अपना राय ज़रूर दीजिए। अगर ऐसा होगा दोस्तों तो मैं वो वीडियो हूँ भी डिलीट करने के लिए तैयार हूँ, अगर उससे हेट स्प्रेड होता हो तो। लेकिन जहाँ तक दोस्तों मुझे पता है कि मैं उस वीडियो में किसी भी तरह का हेट नहीं स्प्रेड किया हूँ। जहाँ तक मैंने सोचा हूँ कि मधेसी और पहाड़ी एक होकर नेपाल को प्रगति में लाए, अपने देश को आगे बढ़ाए, इसी के बारे में। दोस्तों चलिए आज का न्यूज़ शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का बड़ी न्यूज़ ये है कि भारतीय गोदी मीडिया में सबसे बड़ा नाम होने वाला एक न्यूज़ चैनल है जिसका नाम है जी न्यूज़। दोस्तों उसका एक एंकर है जिसका नाम है Sudhir Chaudhry. दोस्तों Sudhir Chaudhry ने एक स्टेटमेंट दिया था और उस स्टेटमेंट में उन्होंने बोला था कि नेपाल ने भारतीय न्यूज़ चैनल को बैन कर दिया। यहाँ पर नेपाल तो भारतीय एंकर से ही डर गया और भारतीय सेना की तो नौबत तक नहीं आई। दोस्तों ये बात कतई बहुत ही जहर भरी बात है जो कि किसी भी नेपाली को सीने में चुभता है ये बात, अगर ऐसी बात सुनता है तो। दोस्तों Sudhir Chaudhry का इस बेतुके बयानबाजी का मुंहतोड़ जवाब दिया है हमारे सेना का पूर्व ऑफिसर नवदीप सिंह ने। उन्होंने बोला कि भारत और नेपाल के सैनिक एक दूसरे की सहयोगी है। नेपाल के कई लोग भारतीय सेना में नौकरी करते हैं और हमारी सेना प्रमुख नेपाल के आर्मी में ऑनरेटरी जनरल बनाए जाते हैं। और इसके साथ उन्होंने कहा कि पॉलिटिक्स करना है तो कहीं और जाके करो, नेपाल और भारत के रिश्तों में पॉलिटिक्स मत करो तुम। दोस्तों इस ट्वीट के बाद में Sudhir Chaudhry का अकल ठिकाने आ गया और उन्होंने एक और ट्वीट किया। उन्होंने उस ट्वीट में बोला था कि हमारे इस ट्वीट से, हमारे इस बयानबाजी से हमारे नेपाल के श्रोताओं का मन में कहीं ना कहीं दुख हुआ है, आहत हुआ है और यहाँ भारत में भी कई लोग मुझे लिखा है कि ये आपने गलत किया है, तो मैं इसलिए अपने उस ट्वीट को डिलीट कर रहा हूँ और नेपाल के लोगों से माफ़ी मांग रहा हूँ। तो दोस्तों कहीं ना कहीं गोदी मीडिया को ये रियलाइज़ हो गया है कि नेपाल और भारत की जो संबंध है वो बिगाड़ने में कहीं ना कहीं गोदी मीडिया का ही हाथ है। तो दोस्तों नेपाल और भारत का संबंध तो अटूट है और अटूट ही रहेगा। प्लीज़ आप इन गोदी मीडिया के चक्कर में आकर नेपाली लोग इंडियन लोगों से हेट मत करिए और इंडियन लोग नेपाली लोग से हेट मत करिए। दोस्तों ये गो, गोदी मीडिया तो हमारे भारत में भी बैन हो जाना चाहिए। जिस तरह की ये लोग नौटंकीबाजी करते रहते हैं और एक दूसरे को लड़ाते रहते हैं, कभी हिंदू मुस्लिम में तो कभी पार्टी पार्टी में और कभी दूसरे देश से दूसरे देश में। इस तरह से जिस तरह ये लोग जर्नलिज्म को एक पेशा बना के रख दिया है बस पैसा कमाने के लिए, टीआरपी के लिए। ऐसे में दोस्तों शर्म आती है इन लोगों पर कि ये लोग एक जर्नलिज्म जैसी क्षेत्र में है जहां पर सिर्फ बायस्ड न्यूज़ ये लोग देते हैं। बाय the way दोस्तों, आप लोग सेफ रहिए और सुरक्षित रहिए, ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद, खुदा हाफिज़, have a nice day, जय हिंद, जय नेपाल।